यहां इस प्रेस कॉंफिरेंस में हमारे साथ कॉंग्रेस पार्टी, CPI, CPM, भाकपा माले, कॉंग्रेस पार्टी और RGD के सभी यहां नेता और प्रिंट इलेक्ट्रोनिक वीडिया के हमारे जितने साथी हैं सभी लोगों का स्वागत है सबसे पहले मैं बड़ा विन्यम्ता से हाथ जोड करके, नत्ममस्तक हो करके बिहार की जनता को धनिवाद देना चाहूंगे और आप सब लोग जानते हैं कि चुनाओं का फैसला आया है जनता ने अपना फैसला सुनाया है और चुनाओं आयोग ने अपना नतीजा सुनाया है जनता का फैसला महागरबंधन के पक्ष में है चुनाओं आयोग का नतीजा इंडिये के पक्ष में है आप सब लोग ये समझ सकते हैं कि जनता का जो जनादेश है और जो नतीजा इलेक्शन कमिशन का है नतीजे और फैसले का बड़ा अंतर है फैसला हमारे पक्ष में और नतीजा उनके पक्ष में ये कोई बिहार में पहली ऐसी कोई घटा नहीं है 2015 में महागरबंधन जब बना था तो वोट जो है जनादेश जो है वो महागेडबंधन के पक्ष में था लेकिन चोर दर्वाजे से बीजेपी सरकार में आई जो कि बीजेपी के चनता का जो आदेश था कि बीजेपी को विपक्ष में रहना लेकिन बीजेपी की सरकार रही कहा जाता है डबल इंजन की सरकार लेकिन पूरे चुनाओं में हम लोगों ने जो सही मुद्दा था जो चनता का मुद्दा था चाहे सरकारी नौकरी रोजगार के सवाल पे गरीबी भुकमरी पलाइन मलदूर किसान सिक्षा चिकित्सा या आप कह सकते नियुज़ित सिक्षकों को जो समान काम समान वेतन या स्वायम साह समू के मानदे की बात रही हो नौकरी की बात रही हो उसको लेकर के हम लोग बड़े सकरात्बक रूप से हम लोगों ने मुद्दा बनाया और मुझे खुशी है कि जनता ने हम लोगों का साथ दिया और समुद्दे पे चप्षा हो और मैं अभी भी कहना चाहता हूं कि देश का विहार का ही ने बल्कि देश का युवा मजदूर किसान स्वैप शाय समू जीविका दीदी हो आंगन बाली हो आशा वरकर हो विकास मित्र हो निज़त सिक्छक हो जो हमारे श्रमवीर रहे हो आज सब लोगों में आक्रोश है आक्रोश इस बात का धन बल चल धन बल चल एक तरफ देश के प्रधान मंत्री बहुत ही शक्तिशाली प्रधान मंत्री और एक विहार के मुक्ष मंत्री तमाम पूंजी पती एक तरफ रहे जोर भाग गुना सब कुछ करने के बावजूद भी इस 31 साल के नौजवान को रोकने में नाकाम रहे तब जा करके जो बीजेपी का जो प्रकोष्ट है आप प्रकोष्ट भाली भाती समझ सकते हैं कि बीजेपी का प्रकोष्ट कौन है बीजेपी के प्रकोष्टे जोर भाग गुना सब कुछ किया फिर भी राश्टी जन्ता दल को सिंगल लार्जस्ट पार्टी होने से रोक नहीं पाई और महागट बंधन के सभी सातियों पर एक जुट हो करके हम लोगों लोगों ने मुद्धे की चुनाओं पर हम लोग चुनाओं लड़ने का काम किया और आप जानते हैं कि यह मुद्धा कुछ लोगों ने असमर्टा जताई की नौकरी नहीं दी जा सकती जो की डबल इंजन का चेहरा है जो लोग बड़े बड़े दावे करते थे कि चेहरे का कमाल है कि राष्ट जनता अदल को हमने कहां से कहां पहुचा दिया आज देखिए उनका चेहरा तीसरी नंबर पर नितीश कुमार जी साफ तोर पर ये समझ लें भाजपा के लोग साफ तोर पर ये समझ लें ये जो जनादेश है ये बड़लाव का चनादेश है अगर थोरी सी भी अंतर आत्मा नेतिक्ता नितीश कुमार जी में बची होगी तो ये जो कुरसी पर बैठने का जो शौक है जो तोर भाग गुना करके जो बैठने का शौक है कही ना कही से उनको जनता के इस फैसले का सम्मान करते वे कुरसी से हट जाना चाहिए और कुछ लोग भले ही कुर्सी पर बैठे लेकिन महागेडबंदर और हम लोग जनता के दिलों में बैठे हुए जनता पिहार की जनता हम लोगों के साथ है और बड़ा आशर की बात है अभी तो हम लोग धन्यवाद यात्रा भी निकालेंगे क्योंकि हमारा पश्ट मानना है कि हम जीते हैं हम हारे नहीं है हम जीते हैं पहली बार देश के किसी विपक्ष ने एक अजेंडा सेट किया और यह जो नतीजा आया है यह हमारे पक्ष में फैसला है और नतीजा जो उनके पक्ष में लेकिन क्या यह सवाल खरा होता है कि देश के खास्तार पर बेरुजगारी जहां बिहार में 46.6 फीस दी है जहां मुख्य मंत्रिय समर्टता जताते हैं कि नौकरी नहीं दे सकते तो क्या बिहार का जनता रोजगार नहीं चाहता बिहार का जनता सरकारी नौकरी नहीं चाहता यह सवाल खरा करता है और हम लोग तो धन्यवाद यात्रा में भी जल्दी ही जाएं लेकिन सरकार में अगर जो लोग चल कपड़ धन भल के कारण जो लोग बैठ रहे हैं उनसे हम कहना चाहते हैं कि चार दिन की ही चांदनी है लेकिन अगर उनीस लाग रोजगा समान काम वेतन नियुज़त सिक्षकों को स्वेम साय समू को अगर मान देऊ सिक्षा चिकित्सा अगर नहीं सुधरी जनवरी तक के महिने पर हम महा गर बंधन के लोग बड़ा आंदोलन करने का काम करें हैं दूसरा पहलो कुछ लोग बड़ा कहें कि हार गये तो लोग रो रहने हैं हम लोग रोने वाले लोग नहीं हैं हम लोग संघश करने वाले लोग जनता के बीच रहने वाले लोग सब को साथ ले करके चलते हैं जहां भी रहेंगे जनता की अवाज को बुलंदी से उठाते नहीं लेकिन आप सब लोग देखिएगा कि आखिर कहां चोरत और भाग गुड़ा हुए तो कुछ सवाल है हम आपको counting of postal ballot papers की प्रक्रिया बता दे काउंटिंग postal ballot में एक दिन पहले राष्टी जनतादल के पेच्ट से एक वीडियो जो है एक जारी किया गया था ठीक चुनाओं से पहले उस वीडियो में साफ तोर पर दिखाया था कि रात के अंधेरे में आरा में रात के अंधेरे में गारी निकली और उस गारी में postal ballot चुनाओं आयोग बताए कि रात में कोई भी ट्रांस्पोर्टेशन चुनाओं के वोट बख से कोई धर सुधर ले जाया जा सकता है नहीं ले जाया और अगर आप इनी के लॉज की बात करें कि क्या प्रोसीजर होना चै काउंटिंग ऑफ पोस्टल बालेट पेपर 15.15.4 इनका पॉइंट है उनी का इलेक्शन का मिशन का अस पर दा रिक्वार्मेंट ऑफ रूल 54-A ऑफ C.E. जाद का पोस्टल बालट चै कि टेके अप वर गंटिंग ऑफ पोस्टल बालट की गंती जो है उसकी प्रक्रिया पहले होनी चाहिए अब लुट टैंसी पर पूंटे इस में लिखा है। आपको प्रक्रिया जो है समांतरन शुरू कर देनी चाहिए वोटो की पोस्टल बैलट की वोटो की गिंती पहले ही शुरू कर देनी चाहिए ये मेडा नहीं है ये तो चिनाव आयोक का है after a gap of 30 minutes from the commencement of counting of postal ballot papers the counting votes of EVM can start पर 30 minute के बाद आप EVM की जो प्रक्रिया है वोट चालू कर सका है counting of postal ballot papers shall be done at returning officers table और पॉस्टल बैलिट पेपर्स रिसीव बारिटर्डिंग ऑफिचर शुट बी ब्रॉट बिफोर हिम हो ओनली सच पोस्टल बैलिट पेपर्स आर आज रिसीव बिफोर दा आवर फिक्स्ट फॉर कमंश्मेंट ऑफ दे काउंटिंग इसमें साफ तौर पे यह जिक्र किया गय कि प्रक्रिया जो है पोस्टल बैलेट की पहले होनी चाहिए और जरूरी नहीं है कि आप जो है पहले एवियंग कही करिए आप पोस्टल बैलेट पाले कांट दिए तीसमेरे बाद आप इवियंग की चालू कर सकते एक और है पंदरा पॉइंट पेस नमबह 2060 पे जाकर दे When the Prime Minister received, then there should be a mandatory re-verification of all Postal Valets. In the presence of Observer and the RO, all the Postal Valets rejected as invalid as well. पोस्ते हों компании हैं फैडने हैं एक काडिए काड़ acc इसमें साफ तोर पे है कि आप चाहे पोस्टल जो इन्वालिड हो या वैलिड हो आपको अब्जर्वर और इन सब के सामने जो है विडियोग्राफी करा करके इसका सीडी वी जितना विडियोग्राफ्ट है कैसे इन सब को सील करके रखा जाए और यह सील का जो डिरेशन होता है यह बड़ा इंट्रेस्टिंग है चिनाओ नतीजे के 40 दिन ताप इलेक्शन कमिशन को यह अनुमती है कि वो पोस्टल बैलेट्स को जो है सील रख सकते हैं आप शिकायद जो होगा आपको साटिस्पाइब करना है यू हाव तो साटिस्पाइब आल दी कैंडिडेट्स वेदा इफ्टे आफ डाउट्स वेकोज यह इलेक्शन कमिशन की डिटी है अब एक और इंट्रेस्टिंग देटा आप लोगों को हम बताना च साथा इफिए अंडिये को जो कुल वोट मिला एक करोर शन्तावन लाग शाट सो अठाइस और मैं दोरा दूं एंडिये का जो कुल वोट है एक करोर शन्तावन लाग 728 जिसका प्रतीष्यत निकलके आता है ओल ओवर चुनाओं का 37.3 महागरबंधन को वोट जो मिले एक करोर चपन लाग अठासी हजार चारसो अन्थावन एक करोर चपन लाग अठासी हजार चारसो अन्थावन जो कुल प्रतिशन महागरबंधन का निकल के आता है वो 37.2 हमें मिले 37.2 और एंडिया को मिले 37.3 यादि एक पॉइंट का अंतर है पॉइंट वन का अंतर है जो कि अगर वोट में अगर कनवर्ट करें तो ये 12,270 वोट का अंतर यादि एंडिया और महागरबंधन का फुल वोटों का अंतर 12,270 का है अब 12,000 में वो उनको 15 सीट लीडिंग पे आगे हैं ये आश्यर की बात है कि 12,000 में वो पंदरा सीटे जीडियें और याद किजेगा अद्बुद आकरा हम आपको और भी देंगे जो कई बार पोस्टल से मद्दान किया गया होगा इंवलप में करते हैं यादि जो जागरुक व्यक्ति है वही ये काम कर सकता है है अप एक पोस्टल को आप रिजेक्ट कर देते हैं ये रिजेक्ट समझ में आता हैं कि नो जो सो को सब्सक्राइब कर रहें अलिए अर्टिशन कर रहे हैं तो यह चुनाउँ के उमीद्वार का जिब्रभारी तो नहीं है रद किस वज़े से किया गया और इतनी बड़ी संख्या में रद क्यूं हुआ जब हमारे कैंडिडेट्स ने जब मांगा रिटर्ण में आरो से की लिखित में दीजिए कि आपने रद क्यूं किया आरो की जिम्यदारी है कि वो कैंडिडेट्स को साटिस्फाय करें जो कि हमने आपको काइड लाइन में बताया और किस से पूछ करके इलेक्शन कमिशन ने गिल्ती जो है लास्ट में पोस्टल कर किया और रद करने का काम किया पहले कि उन्हें काउंटिंग कराईगे किसके दबाव में अगर जहां भी पोस्टल अगर बाद में काउंट हुए है तो हमारी मांग है क्योंकि 40 दिन तक सील्ड रहता है रिकॉडेड होने चाहिए विडियोग्राफी लाइए वैलिड इन्वैलिड बैलिड पेपर्स को सामने रखिए और रिकाउंटिंग कराया जाए यह हमारे महागर बंधन लोगों कही मांग है उस पर रिकाउंटिंग कराया जाए हमारी जो हार हुई 17 वोट से 12 वोट से 50 व यह लोग बोलते रहें रोए रोए लेकि मेरा सवाल जाइज है चुनाती देता हूँ बिहार के मुख मंतरी को जो चोड दर्वाजे से सत्ता हट्यारा चाहते हैं सत्ता धारियों को कि पोस्टिंग पोल एक सवाल का जवाब दे कि पोस्टिंग जो हुआ है बैलिट का पोल जो हुआ है वो पहले होना चाहिए बात में होना चाहिए वहीं लोग बताए मेरा सवाल है अब बात में हुआ है तो किसकी गलती है बस इतना सहां माउनलीजा सिम्पल आंसर हम जाना चाहता है कि आप जो गाइडलाइन से चुना हुआ योग का साफ तौर पे इस पे लिखा हुआ है इस पे साफ तौर पे लिखा है 15.15.4 काउंटिंग और पोस्टर बैलेट पेपल इस पे साफ तौर पे लिखा है बताए अगर काउंटि कराने में क्यों नहीं करा रहे हम लोगों के कैंडिडेट डिमांड करते रहे लेकिन हमारी बात को सुना नहीं गया हमारी उमिद्वारों को सुना नहीं गया लास्ट वे कही जगा तो ऐसा हुआ रागोपूर का ही हम बता दे रागोपूर का हम अपना बता दे तीन बज़े तक प्रक्रिया पूरी कर ली गई रात के ग्यारा बज़े सेटिफिकेट बिल गया 11 बज़े मेरा तो 36,000 का डिफरेंस था लेकिन जहां कम मार्जिन जहां हम जीत रहे थे वहां पूस्टल बारेक 900 संख्या में तो आप कराती क्यों भी है जब रधी करना है तो पूस्टल पे काउंटी मत करा वोटी मत कराईए अगर पूस्टल का अगर कोई वैलियर नहीं है करना है। काउंटिंग प्रतिया ने क्यों जोडते हैं आपके पास तो पूरा दस्तावेट सब दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा पता चल जाएगा कौन और किसके दवा पे काम कर रहा है किसके शारे पे शारे पेन अला है तो ये कई जगह तो सिर्टिफिकेट जने को प्रियास किया गया आप अब बताए हम सबूत कहां से लाए ना मोबाइल ले जाने डिया जाता है भाल ले जाने दिया जाता है दाकि प्रवेश्की की आजकरने दिया जाता है हूंको तो छोड़ 정도로 की लोगों को जब आप इसकी रिकॉर्डिंग निकालिएगा CCTV की विडियो ग्राफिक की बैलेट इन वैलेट जो कियो उर निकाल के दिखाऊ ना जनता को क्या जिनका रद किया गया वोट क्या तो आप वोटर मानते ही नहीं है अगर रद हुआ तो क्या प्रक्रिया है कि यू फुर से पुर्ण मत्दान करें चुनाओ आयू के लिए तो एक एक वोट का महत्व है ना लोग तंत्र में आप नो नो सब वोट पोस्टल बालत का रद कर दिशेगा एक कौन्चुएंची में और वो भी एजुकेटेट जागरुख वोटर्स का जो सर्विस में है उनके वोट के मान नहीं होगा तो भाई सवाल तो बनता है क्योंकि यह लोग तंत्र बचाने की लड़ाई है और लोग तंत्र कैसे बचे और एक वोट से हार भी होती है जीद भी होती है लेकिन आप देख रहे होंगे ना चेहरे का चमक कहा चला गया तीसरे नंबर पार अब तक सामने में आये फिर कॉरंटाइन होगे फिर कॉरंटाइन होगे अरे भाईया अंतर आत्मा जगाईये नेतिक्ता सिद्धांत नीती विचार सब धूमिल आपने कर लिया अब आपने तो खुद कहा सन्यास लेने की बात सन्यास लेने का काम कर रहे हैं तो कम से कम आखरी के च्छन दिनों में कालीक अपने मूँ पर मत्पतवा करकी जाए कालीक अपने मूँ पर या जनता का हाई ले करके अपने राजनितिक सफर का अंतर मत्थ कीजे नितीजी अंतर आत्मा जगाईये इसलिए हम सब लोगों को लगा कि ये प्रेस कॉन्फियंस करना अब मैं पुना बिहार को धन्यवाद दूंगा धन्यवाद यात्रा करूंगा भले ही छाल कपट से कुर्सी पर ना बैठ पाई लेकिन जो लोगों ने अपने दिलों में बैठाया है इसके लिए हम जरूर जन्ता को धन्यवाद देंगे और हमारा मानना है महागरबंधन की जीत हुई है डबल इंजन की हार हुई है जन्ता हमारे साथ है और कुछ प्रको किसी के दबाव में काम कर तो इसलिए ज्यादा कुछ ना करके अगर आप लोगों का कोई सवाल हो तो इसका जवाब देना चाहिए सवाल बहुत संद्धित तरीके से पूछीगा एक पर एक हावाब पूछी करेंगी जनादेश जनता ने बदलाव के लिए तो जो लोग बदलाव के साथ हैं इस चीजों को समझेंगे तो जरूर वह अपना फैसला ले हैं हमने तो साफ तौर पर बोला कि यह जनादेश जो है बदलाव का है यह उनके उपर है कि वह जनता के साथ इस फैसले के साथ रहते हैं नहीं रहते हैं पहले बात महागरबंदन हम लोग मजबूती के साथ चुनाव लड़े हम लोग एक दूसरे के साथ मजबूती के साथ खड़े है कौन क्या कहता है यह विशलेशन का समय नहीं है अभी जो बात है यह समय है कि हमको जो हराने का प्रयास किया जा रहा है जो हमने simple सा सवाल पूछा है कि जो रद हुए है क्यूं हुए है प्रक्रिया उसकी शुरुवाद की थी अंत में आपने यह क्यूं किया आपने return में लिख करके क्यूं नहीं दिया मेरा अभी भी मानना है कि लग बग ऐसे 20 सीटे जो है हम लोगों को हराया गया है कि एक साथ कि एक सो अनीस के आपड़ों तक आपने शुआ पिर एक सो आठ हो जाता है फिर एक सो अटास पे उसको अगर जाता है हम पांच गंटे इसको लेकर क्या काना है और कहीं न कहीं वह ऐसी ने आपको जो है एक तरह से तेका जाए तो नुफसान पहुचाए नहीं देखें किसी के बाद एक तो अपने ही गाइडलाइन्स का जब हमने आरा का एक एक जांपल दिया कि रात में आप बखसा लेके जा रहे हो आ रहे हो वह क्या उचित है क्या वह गाइडलाइन्स को वह चीज़े फॉलो करती है वह तो एविडेंस हुआ ना वह तो तो इसमें हम तो इस पस्टूप से मान रहे हैं कि हमको तो कम से कम 130 सीटे महागडबंधन को मिली है एक 130 सीटे मिनीमम महागडबंधन को मिली है अधर ए कटा नहीं बनी है और क्टान देले के लिए गों। I have been asking simple question to release to satisfy the candidates... whatever their query has... ...that's it. If they will not satisfy the candidates, then we might go to the court. बहुत ही अच्छा सवाल. हम तो कह रहे हम 130 सीट जीते हुए है. हम तो बहुमत में आगे हैं. हम तो बोल रहे हैं. कहां नुक्सान पहुचाया? दूसरी बात. silent voters. silent voters है कि invisible voters है. और silent voters क्या बोल रहा है? आप लोगों को कौण बोल दिया कि silent voters है? एंडिया को बोल दिया? हम तो जानना चाहते हैं. तब तो silent voter रहा ही नहीं न? बदान मंत्री जी silent voter का जिक्र कर रहे हैं. उनके बढ़तो लोग बड़ा vocal होते था अब silent हो गए और silent हो गए तो प्रदान मत्री जी को कान में जाके बोल दिया गया जब बोली दिया तो silent काण रहे गए यह silent voter ठे नहीं यह silent वही है जो invisible voter है जो की BJP के प्रकोष्ट है कर देखे कौन किसे साथ है कहां किसके साथ है लेकिन हमारे आँख़े के हसाब से जो केंडिडेट वहां रहे हम तो 130 पर हैं हम तो यह कह रहें बिहार की जंता हमारे साथ है आप क्यों जोड़ गुना भाग करा करके आप सरकार हती आना चाहते हैं पहली बात महिलाओं की जहां तक बात आएगी तो जब सरकारी नौकरी मिलता है तो इसमें महिलाओं नहीं ह हैं आप देखिएगा महिंगए इतनी बढ़ गहीं तो क्या महिलाओं के कीच tape नहीं किया सिलेंडर का डाम क्या है, घर का बिजली बिहार में सबसे महिंगा कए महिलाओं को असर नहीं करता है यह महिलाओं कथल अगर सिराप का घर का पैसे का तो 200 रुप्य का आज नितीज कुमार जी के वज़ा से जो ब्लाक मार्केट बन गया है वही 200 रुपय से जादा 500 रुपय का घाटा हो रहा है महिलाओ को तो कहां से उनके साथ महिला है भई ये सब केवल एक स्क्रिप्टेड प्रोपगेंडा चलाया गया है और जो कि इस इलेक्शन में ये जितने स्क्रिप्टेड प्रोपगेंडा चलाने की कोशिश की गई अरे आपने तो देखा इस चुनाओं में इतने शक्ति साली पी-म हो मुक्यमंत्री हो अब शब्द भी मेरे को कहा मेरे परिवार को कहा फिर भी हम आशिर वचन के दौर पर हमने चुनाओं लड़ा तो कहां से आपका देखें सिंपल मैं तो सत्ता में बैठें लोगों से भी पूछना चाहता हूं कि आप बताए प्रोसीजर क्या है पोस्टल का गिंती की क्या प पूइं नहीं हुई जो भी छोड़ी है अलग वात या हमारे जो उमीद्वार रहे अगर वो कोई क्वेरी कि इलेक्शन कमिशन को उस समय बूठ रहते तो उसमय इंकार क्यों किया गया लिकित तोर पे क्यों ने दिया गया और अब हम सभी उमिद्वार जो है लिकर के इलेक्शन कमिशन को भेज रहे हैं और हमको तो सीडी भी चाहिए विडियोग्राफी भी देखना है इसे पहले कि मैं अगला सवाल ते इसमी जी के लिए लोग मैं एक चीज़ और उसमें जोड़ देना चाहता हूँ इस पार सबसे बड़ा पोस्टल बैलेट का अधार था नियोजिक सिप्चकों की बिहार सरकारों की मुखिया को मालूम था कि ये पूरी की पूरी नियोजिक सिप्चकों का समुदा है शिफ्ट कर गया है इसलिए इन्वैलिट करने की कोशिश कुई और वो सब चीज़े हम और एक बात इन्वैलिट करने का कारण जो उनको संदे है यह है कि पोस्टल कि जितने भी काउंटिंग हुई है एस जिन एक्जांपल रागोपुर अगर लेते हैं मेरे छेतर का लीजेगा जहां हम 37,000 से चुनाव जीते हैं जहां हम अच्छे से चुनाव जीते हैं वहां भ कि लगभग तीन गुनाव जादा से एक एक जामपल अगर रूनी सहितपूर कर लिए जीएगा सिता मरी का तो वहां लगभग जो है 15 से 20,000 वोटों से हारे हैं पचीस हजार से हारे हैं लेकिन वह हारे हुए 15 से 20,000 छेतरों में पोस्टल में एक तरफा हम लोग लीडिंग क चको का रहा है जिन मुद्दों के साथ हम समान काम समान वेतन दिलाने की जो बात कही थी हमारे पक्ष में वोट मिले जिसको रद किया जया और ध्यान से आरा वाला भी पोस्टल वैलट का ही बक्षा था रात का तो एक जगे का पकड़ाया लेकिन रात के अंधेरे में क्या- आतरान जो है आम लोग डिमांड कर लें हायुक से अफरी सवाल किया गया कि विपक्स जो आरोप लगा रहा उस पर क्या कहना है उनका उन्होंने कहा कि हमने विपक्स को कहा है अरे भाईया सुनिये समझ गया है आप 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 एक मेंटेंग कुने तो कि और दो चोदेक नुए निए ने सब्सक्राइक सब्सक्राइब चत्राइब करनी ना कवड़ू ने दो लीड्य डिखाता उफर्वनिया को कि के कैनीडेट को यज कि आने सिट PUBG कया उप है और जब लेस्ट हम लोग देदेंगे उसमें कोई वो नहीं है और आप मैं इस प्रेस का इसका जवाब दे दिया है कि ये जनादेश बदलाव का है और फैसला उनको लेना है कि जनता के फैसले के साथ हैंकी नहीं